AMT Classes की तरफ से हिंदी शब्द अर्थ की ये सीरीज़ है। इस सीरीज़ की ये वीडियो नंबर 28 है। इससे पहले हम 27 वीडियो अपलोड कर चुके हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आज का हमारा पहला शब्द है विस्तार। विस्तार का मतलब होता है फैला हुआ। दूसरा शब्द है चुस्त। चुस्त का मतलब होता है फुर्तीला, जो बहुत फुर्तीला हो, हमेशा काम करने के लिए तैयार रहे। तासीर। तासीर का मतलब होता है प्रभाव या गुण। सकल। सकल का मतलब सारा, सब कुछ, सारा मिलाकर। निकेतन। निकेतन घर का पर्यायवाची है। चेतन। चेतन का मतलब होता है आत्मा या कोई जीव जिसमें चेतना है, जिसमें जीवन है। जैसे चींटी के अंदर जीवन है या नहीं, तो चींटी के अंदर जीवन है, मतलब चींटी के अंदर चेतना है, वह चेतन है। विघ्न। विघ्न का मतलब परेशानी या रुकावटें। हर किसी के जीवन में विघ्न बाधाएं आती रहती है, ठीक है, हमें इनसे, इनके अंदर सिमट कर नहीं रहना चाहिए। जाबाज। जाबाज का मतलब वीर, साहसी। अलबेला। अलबेला का मतलब अनूठा या मनमौजी, जो अपने मन का करे, अपने मन में खुश रहे। जैसे संत ऋषि होते हैं, कैसे होते हैं? अलबेला, जहां मन करता है वहां चले जाते हैं, जो मन करता है वो करते हैं, ठीक है ना। फुनगी। फुनगी का मतलब होता है पेड़ का ऊपरी हिस्सा, पेड़ के ऊपरी हिस्सा को फुनगी कहते हैं। ग्यारहवां शब्द है पाक। पाक का मतलब होता है पवित्र या पावन। शुभ्र। शुभ्र का मतलब होता है सफेद। स्वर्णिम। स्वर्णिम मतलब सोने जैसा। करुणा। करुणा का मतलब दया या अनुकंपा। हमें दूसरों पर अनुकंपा करनी चाहिए, दया करनी चाहिए, करुणा करनी चाहिए। दुनिया करुणा की, दया की, अनुकंपा की भूखी है, ठीक है, ना के घमंड की, ना के दूसरों को नीचे दिखाने की, ठीक है। भव्य। भव्य का मतलब विशाल। क्षुद्र। क्षुद्र का मतलब छोटा, कोई भी जो छोटी चीज हो उसे क्षुद्र कहते हैं। उत्कर्षमयी। उत्कर्षमयी का मतलब विकसित या उन्नत, जो पहले से एक अच्छी कंडीशन में है, जो पहले से विकसित है। कण कण। कण कण का मतलब छोटे से छोटे टुकड़े। धरा। धरा का मतलब धरती। सुगंधित मतलब खुशबूदार, क्या है? खुशबूदार। अब 20 शब्दों में से आपके कितने शब्द पहले से आप इन शब्दों से परिचित थे, ये हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर इसी तरह कुछ कठिन शब्द आपके पास भी है जिनके अर्थ जानना चाहते हैं, तो कम से कम 5 से 10 शब्द हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, ताकि अगली वीडियो में हम, हम उन शब्दों को भी वीडियोस में लेंगे। और अगर आपके पहले से हिंदी में बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनके अर्थ आपको जानने हैं और आपको नहीं पता है, तो बेसिक 27 वीडियो हम अभी तक बना चुके हैं, जिसमें लगभग 700 से अधिक वर्ड हम कवर कर चुके हैं। तो आप हमारी पुरानी वीडियोस भी देख सकते हैं। जितने बेसिक शब्द होते हैं वो तो सब उनमें आए हुए हैं। 21वां शब्द है ज्योति। ज्योति का मतलब होता है प्रकाश। संध्या। संध्या का मतलब शाम का समय। तृप्ति। तृप्ति का मतलब इच्छा पूर्ण होना, ठीक है।
ध्वनि, ध्वनि का मतलब आवाज। मधुर, मधुर का मतलब मीठा। सर्वोच्च, सर्वोच्च का मतलब सबसे ऊंचा, उससे ऊंचा कोई ना हो। आवेश, आवेश का मतलब क्रोध या गुस्सा। उपहार स्वरूप, उपहार स्वरूप का मतलब भेंट में, जो आपको लोग भेंट देते हैं, उपहार के समान कोई चीज देते हैं। जैसे अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो ये हमारे लिए उपहार होगा बहुत बड़ा। बहुमूल्य, बहुमूल्य का मतलब कीमती। व्यक्तिगत मतलब खुद की, व्यक्तिगत का मतलब क्या होता है? खुद की। अगर मैं व्यक्तिगत बात कर रहा हूँ, व्यक्तिगत मतलब मैं खुद की बात कर रहा हूँ, ठीक है। व्यक्तित्व, व्यक्तित्व का मतलब गुण। असमर्थ, असमर्थ का मतलब ना कर सकने वाला, जो समर्थ ना हो, जो ना किया जा सके, ठीक है। तत्पश्चात, तत्पश्चात मतलब उसके बाद। हतप्रभ, हतप्रभ, हतप्रभ का मतलब हैरान। अपमान, अपमान का मतलब बेइज्जती। व्यथित, व्यथित का मतलब दुखी। स्वीकृत, स्वीकृत का मतलब मंजूरी। उपाधि, उपाधि का मतलब पदवी। असमंजस, असमंजस का मतलब कठिनाई। निष्ठा, निष्ठा का मतलब भक्ति या विश्वास। हमें ईश्वर में निष्ठा रखनी चाहिए, हमें ईश्वर की भक्ति करनी चाहिए, हमें ईश्वर में विश्वास रखना चाहिए। इन सभी का अर्थ क्या है? सेम है। और इसीलिए शब्दार्थ सीखना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है, किसी के लिए भी। कोई भी अगर किसी भाषा की जानकारी रखता है, चाहे वो हिंदी हो, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे वो संस्कृत है, चाहे वो मराठी, शब्दों का ज्ञान सबसे पहले ज़रूरी होता है। और जो भी लोग भाषा सीखते हैं, भाषा से अभ्यास करते हैं, भाषा से खुद को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उन्हें शब्द अर्थ ज़रूर सीखने चाहिए। मुझे आशा है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अच्छे से आपने इन वीडियोस को याद भी किया होगा कि इन वीडियोस में क्या-क्या शब्द बोले गए हैं। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे AMT Classes channel से जुड़ सकते हैं। प्लेलिस्ट में सभी वीडियोस लाइन वाइज है। अगर आप शुरू से अंग्रेजी और गणित सीखना चाहते हैं तो हमारे AsaanHaiWith Aditya चैनल से जुड़ सकते हैं। अगर आपकी कोई शिकायत है या अपनी कोई बात हम तक पहुंचाना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम Aditya Mohan Thakur आपका इंतजार कर रहा है। वहां पर डिटेल में अपना मैसेज लिखकर या ऑडियो मैसेज लिखकर अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं।